Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing well. तो आज की इस वीडियो में मैं स्टूडेंट्स के काफ़ी मेजर डाउट को एड्रेस करूंगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे कमेंट सेक्शन में एक डाउट पूछा है एंड इसीलिए मुझे लगा कि इसके बारे में वीडियो बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं देन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो बच्चों का डाउट ये है कि वैसे बच्चे जिन्होंने दिसंबर 2021 के एग्ज़ाम्स किसी कारण से मिस कर दिए, दिसंबर 2021 के टर्म एंड एग्जामिनेशन जो अभी 4 मार्च से 11 अप्रैल तक चले, जिनमें कभी-कभी कुछ बच्चों को इन्फॉर्मेशन नहीं थी या उन्होंने कुछ सब्जेक्ट्स दिए, कुछ सब्जेक्ट्स नहीं दिए, कुछ सब्जेक्ट्स में वो फेल हो गए, वो दोबारा एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो क्या उन्हें फिर से एक साल या एक सेमेस्टर इंतज़ार करना होगा? तो क्या वो जून 2022 में ही एग्ज़ाम्स अपने नहीं दे सकते? तो इसका आंसर है जी हाँ, आप बिल्कुल एग्ज़ाम्स दे सकते हैं। बस जून 2021 का जो exam form आएगा आप उसको फिलअप कर लेना, पर सब्जेक्ट जो चार्ज की जाएगी वो पेमेंट कर देना एंड उसके बाद आप भी जून 2022 के बच्चों के साथ अपना एग्ज़ाम्स देके उसको क्लियर कर सकते हैं। तो बहुत बच्चों को ये डाउट था कि हम लोग एलिजिबल हैं कि नहीं जून 2022 के बच्चों के साथ एग्ज़ाम देने के लिए। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है कि कोई भी दिक्कत नहीं है, जून 2022 का फॉर्म भर लेना, आप भी एग्ज़ाम दे सकते हो। इसके अलावा बच्चे जिनका बैक लगा है वो भी इस एग्ज़ाम्स को दे करके अपना क्लियर करेंगे। एंड उसके बाद बच्चों को मन में ये डाउट है कि ये रिजल्ट्स जो हमारे आ गए हैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स के अभी तक अपडेट नहीं हुए। बच्चे मुझसे अपने अपने ईच प्रोग्राम का नाम लिख के पूछ रहे हैं कि मैम इसके रिजल्ट तो आए ही नहीं है, एनरोलमेंट नंबर नॉट फाउंड लिखा रहा है। तो मैं अभी भी बता देती हूँ कि चार, अ, अपडेट तक आ चुके हैं रिजल्ट्स के, लेकिन अभी भी ये आपका फाइनल रिजल्ट नहीं है, अभी बहुत अपडेट्स आने हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स को लेकर के अपडेट आना है। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आपका रिजल्ट अपडेट हो गया है देन बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ है देन होने वाला है, कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर आप फेल हो जाते हैं एंड अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स और आ सकते हैं इसी एग्जामिनेशन को जो आपने दिया था ये आपने बहुत सही से दिया था, आपके साथ अनफेयर ट्रीटमेंट हुआ है, देन उस केस में आप मेरी री इवैल्यूएशन वाली वीडियो को देख लेना। उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया है, बहुत डिटेल में बताया है कि री इवैल्यूएशन कैसा प्रोसेस है, इसमें क्या चार्जेस लगते हैं, अगर मार्क्स कम आ जाते हैं तो क्या मार्क्स घटा दिए जाते हैं एंड बढ़ाने पे क्या ट्रीटमेंट होता है, ये सब कुछ आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। री इवैल्यूएशन वाली वीडियो को एक बार अपने इन्फॉर्मेशन के लिए भी आप ज़रूर चेकआउट करिए। उसके बाद कल रात में मैंने अर्जेंट बेसिस पे Convocation की वीडियो बनाई थी ताकि जो बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए हैं अपने दीक्षांत समारोह या Convocation का, 35th convocation का जो मैदानगढ़ी में होने वाला है, उसके लिए मैंने अर्जेंट बेसिस पे कल रात में ही वीडियो बनाई थी। अगर आपने देख के अपना काम करा लिया then I will be very very happy to know this. अगर आपने ऐसा किया देन प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अगर आप नहीं कर पाए हैं तो भी आपको पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। 26 अप्रैल को Convocation एक बार हो जाएगा, उसके बाद आपने अगर रजिस्ट्रेशन करा लिया है तो बाय पोस्ट ही डिग्री भेज दी जाएगी, नहीं तो आप खुद जाके रीजनल सेंटर पे कलेक्ट कर लेना। एंड अगर आपने पेमेंट नहीं किया है देन यहाँ इस साइट पे पेमेंट का एक डिमांड ड्राफ्ट बनाने का एक लिंक होगा, आप वहाँ से जा कर के एक से दो महीने के बाद अपने रीजनल सेंटर पे IGNOU के नाम पे डिमांड ड्राफ्ट बनाना अपने Convocation के लिए, उसके बाद आपको आपकी डिग्री अवार्ड कर दी जाएगी। तो रजिस्ट्रेशन नहीं भी करा पाए हो Convocation के लिए तो भी टेंशन की कोई बात नहीं है, अल्टरनेटिव्स हमेशा ओपन रहते हैं। तो इसीलिए कभी भी कभी भी पैनिक नहीं करना, सब कुछ सही से हो जाएगा। इसके अलावा आइए देख लेते हैं कि IGNOU की तरफ से आज नया नोटिफिकेशन क्या है, बिकॉज ये सारी चीज़ों के साथ साथ हमारा इस इन्फॉर्मेशन को भी जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे रीजनल सेंटर की वेबसाइट को रोज़ चेकआउट करते रहिएगा। तो आया है इन्फॉर्मेशन एमसीए के रिगार्डिंग, एमसीए के जो प्रैक्टिकल्स होने हैं उसके रिगार्डिंग नोटिफिकेशन है, बच्चे इसको ठीक से देख लें। तो एमसीए जो है, तो एमसीए के रिगार्डिंग यहाँ पे डिटेल आ गई है। आप यहाँ पे नो फॉर मोर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे एंड इस नोटिफिकेशन को ऑफिशियली डाउनलोड कर दीजिएगा। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे सेवन ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका mobile number as well as email ID दिया गया है, इनको ज्वाइन करना है एमसीए के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस के लिए। तो यहाँ से आप इसको चेकआउट कर लीजिएगा। ये एमसीए के रिगार्डिंग हमारा इन्फॉर्मेशन है एंड ये है हमारे सिलीगुड़ी रीजनल सेंटर के तरफ से, ठीक है, इसको चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा दिल्ली टू के जो रीजनल सेंटर हैं उन्होंने भी अपना practical examination regarding BCA, MCA, MCA new, PGDCA, PGDCA new, CIT के लिए दिया है। इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया था। यहाँ पे supplementary list, guidelines and students की लिस्ट जारी की गई है। स्टूडेंट्स का लिस्ट का एक बहुत ही लंबा सा पीडीएफ था, मैंने आपको दिखाया था, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का नाम एंड लिंक था। ये डेट थोड़ी एक्सटेंड शायद हो सकती है, लेकिन फिर भी आप प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस हैं, जब आप अपने एग्जामिनेशंस एंड असाइनमेंट्स इतने समय पे देते हैं देन प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के एक्सटेंड होने के भरोसे में मत रहिएगा। आप इसको जल्दी से जल्दी दे करके अपना बर्डन ख़त्म कर लीजिए। उसके अलावा जो पेंडिंग एग्जामिनीज है उसका भी लिस्ट यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है कि जो पेंडिंग एग्जामिनी है उनका भी रिजल्ट यहाँ पे अपडेट किया जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये थी हमारी इन्फॉर्मेशन आज के नोटिफिकेशन को लेकर के। Delhi two and Siliguri regional centre के बारे में मैंने आपको बताया। जो बच्चे दिसंबर 2021 के हैं, जिनको जून 2022 में एग्ज़ाम देना है, उनके रिगार्डिंग मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी, मैंने आपको Convocation के बारे में बताया। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो गई एंड अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी देन प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you. I will see you with the next update.